लोगों का साल का टारगेट भी नहीं होता एक करोड़ का। मैं तो पर मंथ की बात कर रहा हूँ। बिग ब्रांड नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता, धीरे धीरे आप ही एक ब्रांड बनेंगे। हर वो चीज जो ब्रांडेड आती है, हर वही चीज नॉन ब्रांडेड भी आती है। अगर आप बिना रिस्क के काम करना चाहते हैं ना, तो लोग करते हैं जिनको नॉलेज नहीं होती। समझदार लोग क्या करते हैं? दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है, जहां पर एंड यूजर, प्रोजेक्ट वाले और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ हम लोग डायरेक्ट डील करते हैं। मैंने आप लोगों के लिए सीरीज शुरू किया और सीरीज का नाम है how to build zero to one crore per month business. एक करोड़ का हर महीने बिजनेस कैसे करें, इस सीरीज में मैं आपका स्वागत करता हूं। इस सीरीज की पहली वीडियो में बहुत सारी बातें मैंने आपको बताई थी। मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आपने नहीं देखा तो एक बार जरूर देख लें और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि zero to one crore per month business की सीरीज आपकी लाइफ को बदल कर रख देगी, जैसे मैंने अपनी लाइफ को चेंज किया। आप लोग जानते ही हैं मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाता था और धीरे धीरे करके टर्निंग पॉइंट आते गए और हमारी एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री खड़ी हो गई, जो कंपनी आने वाले समय में आईपीओ में लिस्ट होने वाली है। आज की इस क्लास को हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे कि पिछली वीडियो में हमने जो बात की थी और जो आपको होमवर्क दिया था, आप में से कितने लोगों ने वो होमवर्क कंप्लीट किया, और उसको कनेक्ट करते हुए नेक्स्ट चैप्टर में हम बहुत सारी बातों को समझेंगे। साथ साथ पिछले वीडियो में आपके द्वारा पूछे गए बिजनेस के सवालों का जवाब भी देंगे। तो साथ में बने रहें how to build zero to one crore per month business. तो आज हम बात करने वाले हैं ट्रुथ, बिलीव या आपके मन के जो मिथ है, मिथ कैसे तोड़ें, ट्रुथ क्या है और या बिलीव कैसे जनरेट करें, वो भी पॉजिटिव। क्योंकि पिछली क्लास में मैंने आपको ये बताया था कि भाई कौन-कौन से ऐसे मिथ हैं जिसकी वजह से लोग ये सोच ही नहीं पाते कि जीरो से एक करोड़ तक जाया जा सकता है, वो भी पर मंथ। लोगों का साल का टारगेट भी नहीं होता एक करोड़ का, मैं तो पर मंथ की बात कर रहा हूं और जीरो से बात कर रहा हूं। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले आपको ये समझना होगा, माइंड को तैयार करना होगा कि हाँ ऐसा संभव है और हजारों लाखों लोग ऑलरेडी कर रहे हैं यार, आप ये क्यों सोचते हो कि नहीं होगा। सबसे पहली बात, नो बिजनेस एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, क्योंकि पिछली बात में मैंने बताया था कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि तीन से पांच साल का अनुभव चाहिए। बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ता आपको बिजनेस का एक्सपीरियंस है या नहीं, आप जीरो एक्सपीरियंस से डायरेक्ट बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं और मैं इसका प्रत्यक्ष उदाहरण हूं। मैंने अपने पूरे जीवन काल में कभी भी जॉब नहीं की, तो जीरो एक्सपीरियंस के साथ भी बिजनेस शुरू किया जा सकता है। ये बिलीव आपके मन में होना चाहिए। आपने ग्रेजुएशन किया, आपने कोई कोर्स किया, या आप अब बिजनेस करना चाहते हैं या आप स्टार्टअप करना चाहते हैं, तो जीरो से शुरू किया जा सकता है यार, बिना एक्सपीरियंस के शुरू किया जा सकता है। नो ह्यूज सेटअप रिक्वायर्ड। कई बिजनेसेस ऐसे हैं जिसमें बहुत बड़ा सेटअप रिक्वायर्ड नहीं है। ये बात अपने मन में बिठा लें, क्योंकि लोग कहते हैं ना मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास कोई फाइनेंशियल पावर नहीं है, मेरे पास कोई बैकअप सपोर्ट नहीं है, मेरा कोई नेटवर्क नहीं है, बैंक मुझे लोन देता नहीं है, लोग मुझे उधार देते नहीं है। कोई बड़ा सेटअप रिक्वायर्ड नहीं है। ये बिलीफ सिस्टम आपके मन में होना चाहिए। अगर आपको ये विश्वास है कि कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे एक्सपीरियंस है या नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे पास बड़ा सेटअप है या नहीं। नो और मिनिमम वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड।
ना हो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, या मिनिमम थोड़ी सी हो जितनी रोजमर्रा के व्यापार को चलाने के लिए चाहिए तो भी आप बिजनेस कर सकते हैं। लोग कहते हैं ना कि भाई एक करोड़ के सेल के लिए कम से कम दस लाख पर मंथ का मेरा ऑपरेटिंग कॉस्ट होना चाहिए या दो लाख रुपए पर मंथ ऑपरेटिंग कॉस्ट होना चाहिए, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वर्किंग कैपिटल ना हो तो भी कोई बात नहीं, और या कम हो तो भी कोई बात नहीं है। ये बिलीफ अपने मन में बिठा लें, ठीक है। नेक्स्ट, नॉमिनल इन्वेस्टमेंट से बिजनेस नहीं शुरू किया जा सकता। यस फ्रेंड्स, ये बिलीव लोगों के मन में होता है कि नॉमिनल इन्वेस्टमेंट से बिजनेस नहीं शुरू किया जा सकता, पर आपको समझना होगा छोटी से छोटी पूंजी से भी व्यापार शुरू किया जा सकता है। बिलीव मी कि करोड़ों का बिजनेस जीरो से दस रुपए, दस रुपए से सौ रुपए, सौ रुपए से हजार रुपए, इस तरह से भी शुरू किया जा सकता है। आपको अजीब लगेगा ना, मैं बताऊंगा आपको इसके बारे में। Start solo and go for expansion. लोग कहते हैं कि भैया टीम चाहिए, मैंने कहा था ना पिछली वीडियो में बताया था कि कुछ लोग कहते हैं कि बड़ी टीम चाहिए, तो ये बिलीफ सिस्टम अपना तोड़ दो भाई, नेगेटिव वाला, इस बात को समझ लो। स्टार्ट सोलो, आप अकेले भी शुरू कर सकते हैं और गो फॉर एक्सपेंशन, धीरे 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 कारवां बन सकता है। बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, जब मैंने अपना खुद का कोचिंग इंस्टीट्यूट शुरू किया था ना, तो स्टार्ट विद सोलो किया था, बिना इन्वेस्टमेंट के शुरू किया था। फ्रेंड्स एंड सर्कल में बता के, यार कोई होम ट्यूशन हो तो बताना, किसी को ट्यूटर रिक्वायर्ड हो तो बताना, ऐसे करके पहली होम ट्यूशन ढूंढी, मतलब जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ सोलो स्टार्ट किया। धीरे धीरे पैसे आने लगे और फिर मार्केटिंग करना शुरू किया, फिर खुद का कोचिंग इंस्टीट्यूट शुरू किया, फिर कोचिंग इंस्टीट्यूट में और टीचर्स हायर किए एक्सपेंशन के लिए। तो मैं इसका राइट एग्जाम्पल हूँ, आप चाहें तो मेरी केस स्टडी देख सकते हैं, जो स्टॉक पे देखिए या गूगल पे सर्च कीजिए who is doctor Amit Maheshwari, success story of doctor Amit Maheshwari, है ना। नो बिग ब्रांड रिक्वायर्ड, कोई बड़ा ब्रांड रिक्वायर्ड नहीं है। मैंने कहा था कि भाई लोगों का बिलीव होता है यार बड़ा ब्रांड नहीं है तो कौन माल खरीदेगा। ब्रांड की इस भीड़ में भी ना लोग अपने प्रोडक्ट को बिना ब्रांड के पेनिट्रेट कर देते हैं। हर वो चीज़ जो ब्रांडेड आती है, हर वही चीज़ नॉन ब्रांडेड भी आती है, साधारण रूप में भी आती है, बिना नाम के भी आती है। जैसे अगर आप आटा लेना चाहें तो शक्ति भोग आटा भी आता है, आशीर्वाद सिलेक्ट भी आता है, और चक्की पर मिलने वाला बिना ब्रांड के आटा भी होता है, है ना। तो ये रिस्क जीरो या नियर टू इन्वेस्टमेंट। लोग कहते हैं ना कि बहुत बड़ा रिस्क होता है, अपने मन में ये बात को विश, बात का विश्वास बना लें कि नियर टू जीरो है। मैं इस तरीके से काम, भाई मैंने किसी दोस्त को कहा कोई होम ट्यूशन हो तो बताना, तो ये नियर टू जीरो रिस्क है ना। नॉमिनल रिस्क कब होता कि जब मैं पाँच सात हज़ार रुपये एडवर्टीजमेंट में खर्च करता और मुझे ट्यूशन ना मिलती, तो ये जीरो रिस्क की जगह नॉमिनल रिस्क हो जाता। लेकिन आप अपने मन में विश्वास जगा सकते हैं तो आप सब कुछ हासिल कर सकते हैं। पहला विश्वास, नो बिजनेस एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड। दूसरा विश्वास, huge setup is not required, no और मिनिमम वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड। थोड़ी सी भी हो या ना भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। नॉर्मल इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड, थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट है बढ़िया रहेगा। स्टार्ट सोलो, अकेले शुरू करो और एक्सपेंशन तक जाओ। बिग ब्रांड नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता, धीरे धीरे आप ही एक ब्रांड बनेंगे। हर ब्रांड की स्टोरी जो शुरू होती है ना, वो किसी गोडाउन से, किसी गैराज से, वो घर के बेडरूम से, ड्राइंग रूम से, या फ्रेंड सर्कल के साथ मिलके कहीं भी एक्स्ट्रा स्पेस पर, वहाँ से शुरू होती है।
नियर टू जीरो रिस्क होता है। जब आपका इन्वेस्टमेंट नहीं लगी, इन्वेस्टमेंट नहीं लगी, आप खुद शुरू कर रहे हैं, वर्किंग कैपिटल आपने नहीं लगाई, कोई ह्यूज सेटअप नहीं लगाया, एक्सपीरियंस नहीं है, तो रिस्क कहाँ से हो गया भाई? क्या डूब जाएगा आपके पास? क्या लेकर आए थे और क्या लेकर जाओगे? ये बात तो बहुत लोगों को कहते हुए सुना है ना, बिजनेस में तो ये लागू होता है। फाइन। तो ये बिलीफ सिस्टम अगर आपके मन में पैदा हो गया है तो अब आपको समझना है तीन ऐसे सीक्रेट जो आपका माइंडसेट बदल देंगे। पहली बात, लोग ना हासिल तो बहुत कुछ करना चाहते हैं पर उसके लिए करना कुछ नहीं चाहते। सबसे पहली चीज, जो भी इच्छाएं आपकी हैं, जो भी डिजायर आपकी है ना कि यार मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, मैं बिजनेस बनाऊंगा, मैं फैक्ट्री बनाऊंगा, मैं सेटअप बनाऊंगा, मैं एक्सपोर्ट करूंगा, सारे डिजायर्स को कन्वर्ट करो डूअर में। टेक फर्स्ट स्टेप। और फर्स्ट स्टेप लेने के लिए पहली बात क्या, ये सारे बिलीव आपके अंदर हैं, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगाऊंगा, अकेला शुरू करूंगा, थोड़े खर्चे से स्टार्ट करूंगा, कोई सेटअप रिक्वायर्ड नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, तो क्या हुआ। दुनिया में गुरु चाणक्य ने एक बड़ी प्यारी स्टेटमेंट कही थी। उन्होंने कहा था कि यदि सारा जीवन अनुभव करके आगे बढ़ने पर लगाओगे तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। सही तरीका क्या है? हर व्यक्ति जिसने जिस विषय में महारत हासिल की है उस व्यक्ति से टाई अप करो, उसके ज्ञान को अर्जित करो, उससे ज्ञान का अर्जन करो और आगे बढ़ जाओ, तो कम समय में ज़्यादा चीज़ों को कर पाएंगे। एक business owner सारा काम नहीं जानता, लेकिन वो बिजनेस का सेटअप करना जानता है, चलाना जानता है, और सारा काम जो लोग जानते हैं उनको वो जिम्मेदारी देकर नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाता है। फाइन। तो डिजायर नहीं रखनी है खाली, डिजायर तो रखनी है, खाली डिजायर नहीं रखनी है। कहते हैं ना वो मुंगेरी लाल के हसीन सपने एक प्रोग्राम आता था कि मुंगेरी लाल केवल सपनों में सोचता रहता है, तो मुंगेरी लाल नहीं बनना। जो आपकी डिजायर है उसको करने के लिए पहला स्टेप लेना है। अब पहला स्टेप क्या होगा? आपने कहा सर कैपिटल चाहिए नहीं, एक्सपीरियंस है नहीं, फ्रीलांसर। तो आजकल फ्रीलांसर के रूप में कोई भी काम किया जा सकता है। आप देखिए हमारा मॉडुलर किचन का बिजनेस है, किसी को मॉडुलर किचन का बिजनेस करना है, उसको पता है करोड़ों का इन्वेस्टमेंट लगेगा, तो वो लोग क्या करते हैं कि हमसे टाई अप कर लेते हैं कि सर मुझे बिजनेस का एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे इसके बारे में बताएं, और मैं जगह जगह जाकर, साइट्स पर जाकर, आर्किटेक्ट से मिलकर, बिल्डर से मिलकर आपके लिए लीड लेके आऊंगा, लीड कन्वर्ट होगी तो कमीशन देना। तो उसने क्या करा, सोलो शुरू किया। उसने क्या किया, कोई एक्सपीरियंस नहीं था तो हमसे नॉलेज ली। उसने क्या किया, बिना इन्वेस्टमेंट के केवल एफर्ट के साथ। इकोनॉमिक्स में एक चैप्टर पढ़ाया था कि श्रम प्रधान तकनीकी और पूंजी प्रधान तकनीकी, मेहनत करके पैसा कमाना, तरीका लगा के, या पैसा लगाकर पैसा कमाना। तो श्रम प्रधान तकनीक से भी पैसा कमाया जाता है। आपने भी पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में अपने प्रीवियस स्टडीज में। उसके बाद business owner के रूप में अपने आप को स्थापित करना है, गेट थिंग डन। केवल वही business owner जीवन में आगे बढ़ पाता है जो दूसरों को काम करने के लिए प्रेरित करता है और उनसे काम करवाता है। जो business owner खुद ही काम करता है ना, वो एक तरह से सेल्फ एम्प्लॉयड होता है। एम्प्लॉयड होता है वो भी सेल्फ, मतलब दूसरे का एम्प्लॉय नहीं है, खुद का ही एम्प्लॉय है। अपने आप को एम्प्लॉय के रूप में काम करता रहता है और काम करते करते पैसा कमाता रहता है। राइट कौन है? जो गेट थिंग डन, दूसरों से काम कराता है। अब business owner के अंदर एक कमी और होती है, जब माल बेचता है ना तो पैसा कई बार उधार में भी चला जाता है, तो कहता है उधार जा रहा है कोई बात नहीं, आ जाएगा। एक business owner को मैं जानता हूँ, उसने क्लाइंट को मटेरियल देना शुरू किया, पहले एडवांस लेता था, फिर धीरे धीरे पेमेंट ऑन डिलीवरी हो गया, फिर डिलीवरी के बाद वो डिले होने लग गया, पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, फिर धीरे धीरे करते करते वो जो डिलीवरी के साथ क्रेडिट था वो पहले पचास हज़ार था, फिर एक लाख हुआ, फिर डेढ़ लाख हुआ, फिर धीरे धीरे करके दस लाख हो गया। और एक दिन जब वो भाग गया दूसरा व्यक्ति, उसका व्यापार डूबने की कगार पर आ गया। क्यों? क्योंकि वो हमेशा पेपर मनी पर काम कर रहा था। कागजों में पैसा कभी किसी काम का नहीं है। पैसा जो काम का है मनी इन बैंक, जो आपके पास आता है, चाहे कैश के रूप में या बैंक के रूप में, वही पैसा आपका है। ये तीन माइंडसेट आप अपने डेवलप करें। सबसे पहले कि मैं केवल सोचूंगा नहीं, करूंगा भी। business owner बनूंगा, ना कि सेल्फ एम्प्लॉयड, और दूसरों से काम कराऊंगा। पेपर मनी, खाली कागजों में पैसा नहीं, असलियत में पैसा कमाऊंगा। ये तीन माइंडसेट अगर आपने डेवलप कर लिए तो समझ लीजिए जीरो से वन करोड़ पर मंथ बिजनेस की इस सीरीज में आपने ठीक से कदम रख दिया है और आप सही तरीके से गाइड होते होते नेक्स्ट लेवल जरूर पहुंचेंगे। माइंडसेट आपका तैयार हुआ तो अब बात करते हैं कि करना क्या है और हम करते क्या हैं। आप अपने इर्द गिर्द जितने business owner को देखोगे उनमें और वो business owner जो बड़े लेवल पर पहुंच चुके हैं, जमीन आसमान का अंतर पाओगे, पर उस लेवल के लोगों तक आप पहुंच ही नहीं पाओगे, तो वो कंपैरिजन कैसे करोगे? मैं बताता हूं वो कंपैरिजन क्या है। वो कंपैरिजन है ये, वी डू. वी डू मतलब हम या हमारे सर्कल के लोग क्या करते हैं, and we have to do, हमें क्या करना चाहिए। पर क्या करना चाहिए कौन बताएगा? या तो बिजनेस का अनुभवी व्यक्ति बताएगा, या वो व्यक्ति जिसने बिजनेस में अपार सफलता हासिल कर ली है, या आपको सेल्फ स्टडी करके अनुभव करके सीखना पड़ेगा। तो अनुभव करके सीखना तो बहुत लंबा काम है। तरीका क्या है? पहले ये देखो कि वो करते हैं क्या और हमें क्या करना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात, बिल्ड पोर्टफोलियो। एक स्मॉल स्केल business owner ना अपना पोर्टफोलियो बनाने के चक्कर में लग जाता है। वेबसाइट बना रहा है, सोशल मीडिया पेज बना रहा है, इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा है, अपना एक पोर्टफोलियो तैयार करता है, चाहे वो कैटलॉग है, ब्रोशर है। लेकिन अगर आप जीरो से शुरू कर रहे हैं, वैसे सब चीज़ ज़रूरत तो है, लेकिन अगर आप जीरो से शुरू कर रहे हैं तो अदर्स पार्टनर पोर्टफोलियो का इस्तेमाल करें। अब ये क्या होता है? Make tie up our associate partners. आपने अपनी इंफॉर्मेशन में कोई भी इंफॉर्मेशन जब शेयर की है, आपने अपनी फर्म का नाम बनाया, आपने अपनी फर्म की इंफॉर्मेशन नोट की और आपने बताया कि ये हमारे हमारे पार्टनर्स हैं। जैसे हम भी बड़े प्रोजेक्ट्स करने के लिए हमारे पिछले प्रोजेक्ट्स का रेफरेंस लेते हैं। क्या Omaxe is our client, Lal PathLab is our client, VLCC is our client, NBCC is our client, Indian Oil is our client, ठीक है, Rajnigandha group is our client, Baba Elaichi is our client. तो ये हमारे क्लाइंट्स हैं, इनका रेफरेंस, इनका पोर्टफोलियो हम इस्तेमाल करते हैं कि इन लोगों का हमने काम किया है। एज इट इज़ जो लोग ऑलरेडी सक्सेस हासिल कर चुके हैं उनसे बातचीत करें, टाई अप करें, उनके लिए काम करें, उनके बिहाफ पर काम करें और उनके पोर्टफोलियो का इस्तेमाल करें। ये हमें करना चाहिए। मेक सेटअप, ये हम करना शुरू करते हैं। ज़्यादातर बिजनेस क्या है कि भाई सबसे पहले पैसा इकट्ठा करेंगे, फिर एक फैक्ट्री लगाएंगे, फिर माल बनाएंगे और फिर माल को बाजार में बेचने के लिए जाएंगे, मार्केटिंग करेंगे, सेल्स करेंगे, तब जाके सब कुछ टारगेट अचीव होगा। लेकिन सक्सेसफुल business owner क्या करते हैं?
सेटअप नहीं बनाते, सेटअप के लिए टाई अप करते हैं। कौन कौन से मैन्युफैक्चरर, कौन कौन से ट्रेडर, कौन कौन से इन्वेस्टर्स किस किस चीज़ में काम कर रहे हैं, उनसे टाई अप करते हैं, अदर पीपल सेटअप का इस्तेमाल करते हैं। हमारे पास भी बहुत सारे ऐसे फ्रीलांसर्स आते हैं जो हमारे शोरूम को दिखाते हैं अपने क्लाइंट्स को और हमसे टाई अप कर लेते हैं, सर फैक्ट्री विजिट करानी है, सर क्लाइंट से मीटिंग करानी है, सर आपका कॉन्फ्रेंस रूम यूज़ करना है, तो वो टाई अप करते हैं। मतलब हमारे सेटअप पर वो लोगों से डील करते हैं। तो सेटअप बनाना जरूरी नहीं है, जो बने बनाए सेटअप हैं उनसे टाई अप करके उनके सेटअप का इस्तेमाल करना है। नेक्स्ट, हम लोग क्या करते हैं, प्रोडक्शन सेटअप लगाते हैं, माल परचेज करते हैं। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, ये काम हमारा पहले रहता है। पहले माल बनाओगे तभी तो बेचोगे यार, या माल रॉ मटेरियल या फिनिश गुड परचेज करोगे तभी तो कुछ बना के बेच पाओगे। ये क्या कौन लोग करते हैं जिनको नॉलेज नहीं होती। समझदार लोग क्या करते हैं, स्टार्ट सेलिंग फर्स्ट, माल पहले बेचना शुरू करते हैं और जो डिलीवरी पीरियड होता है उस ड्यूरेशन में माल खरीदना शुरू करते हैं। हम भी मॉडुलर किचन पहले नहीं बनाते, पहले मॉडुलर किचन का डिजाइन बना के उसको बेच देते हैं। जब वो बिक जाता है, ऑर्डर अमाउंट आता है, तो उस पैसे से प्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, अगर आप टेलर को देखोगे जो आपका रेडीमेड कपड़े बनाते हैं, वो क्या करते हैं, पहले प्रोडक्शन करते हैं पूरा, फिर माल में बेचते हैं। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि पहले मार्केटिंग करके सेल्स का ऑर्डर लेकर आते हैं, बाद में प्रोडक्शन यूनिट को देते हैं या परचेज करते हैं बनाने वाले से। तो ये हमें करना है। मार्केट सर्च करने पर पूरा काम कर देते हैं। क्या मार्केट में रिसर्च करेंगे, मार्केट कहाँ है, कैसे है, कैसे है, वो सारी चीज़ों पर फोकस करेंगे। लेकिन हमें करना क्या चाहिए, ट्रेंड फॉलो करना चाहिए कि उस इंडस्ट्री के सफल लोग किस तरह के व्यापार में काम कर रहे हैं, किस तरह के ग्राहक में काम कर रहे हैं, किस तरह की मार्केट में जा रहे हैं। मार्केट रिसर्च नहीं करना, अपने कॉम्पिटिटर को रिसर्च करना है, या ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस में कौन से लोग क्या कर रहे हैं उनके बारे में जानकारी इकट्ठी करनी है। टेस्ट एंड ट्रायल पर कभी फोकस नहीं करना। एक small scale business owner test and trial ही करता रहता है, माल बनाता है फेल हो जाता है, माल बनाता है फेल हो जाता है, अपग्रेड करता है। लेकिन सक्सेसफुल लोग, सक्सेसफुल business owner, बड़ी कंपनी कॉपी पेस्ट करती है। अब आपको लगेगा बड़ी कंपनी कॉपी पेस्ट करती है, यस, बड़ी कंपनी कॉपी पेस्ट करती हैं। अगर आपको विश्वास ना हो तो फेसबुक के बारे में सोच लीजिए, पहले ऑर्कुट आया था, बाद में फेसबुक आया, पहले एयरबीएनबी आया था, उसके बाद में ये बाकी सारे प्लेटफॉर्म आए हैं। सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल को कॉपी करके, मॉडिफाई करके आप ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। तो ये भी कौन लोग करते हैं, जो सक्सेसफुल होते हैं। बिजनेस में अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, लेकिन वो फोकस करते हैं केवल ग्रोथ को। स्मॉल स्केल business owner जैसे ही डाउन आता है ना, उसका सारा फोकस चला जाता है उससे बाहर निकलने पर। लेकिन लार्ज स्केल business owner हमेशा क्या करता है, और मैं ग्रोथ कैसे कर सकता हूँ, और नए पार्टनरशिप कैसे कर सकता हूँ, और नए एसोसिएशन कैसे कर सकता हूँ, और नए डीलर डिस्ट्रीब्यूटर से कैसे मिल सकता हूँ, और नए लोगों के साथ एसोसिएशन करके नेक्स्ट लेवल कैसे जा सकता हूँ, और नए प्रोजेक्ट कैसे पकड़ सकता हूँ। वो कभी डाउन्स पर फोकस नहीं करते, वो फोकस करते हैं नेक्स्ट लेवल पर। फ्रेंड्स, ये बिलीफ सिस्टम, ये मिथ अगर आपके टूट गए हैं, बिलीफ सिस्टम समझ गए हैं, रोड मैप समझना आपने शुरू कर दिया है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या, एम आई पी।
मिनिमम इन्वेस्टमेंट प्लान जीरो से वन सी आर पर मंथ अगर आप करना चाहें चाहते हैं तो आपको एम आई पी का पता होना बहुत ज़रूरी है कि मिनिमम क्या इन्वेस्टमेंट चाहिए, क्योंकि ट्रैक अलग है ना, जीरो से एक करोड़ के बीच में बहुत बड़ा फासला है। हो सकता है पहला जीरो से दस हज़ार हो, दूसरा दस हज़ार से पचास हज़ार हो ट्रैक आपका, पचास हज़ार से एक लाख हो, एक लाख से पाँच लाख हो, पाँच लाख से पचास लाख हो, पचास लाख से एक करोड़ हो। तो ट्रैक अलग है ना, हर व्यक्ति के हिसाब से मिनिमम इन्वेस्टमेंट प्लान अलग है, लेकिन फार्मूला एक ही है। अगर आप ये चीज़ सीख लेंगे तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट प्लान आप आसानी से बना पाएंगे कि आपके बिजनेस, आपकी सेल्स के लिए, आपकी ग्रोथ के लिए क्या मिनिमम इन्वेस्टमेंट प्लान होना चाहिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, वरना वो चीज़ आपको मिस होने वाली है जो रियल लाइफ प्रैक्टिकल आपने शायद किसी बड़े business owner से नहीं सीखा, क्योंकि वो बताएगा भी नहीं, उसके सीक्रेट्स हैं। मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल business owner तैयार हो सके, इसलिए ये बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और दूसरा कारण ये भी है कि जब मैं आगे बढ़ रहा था ना, तो आगे बढ़ने में, सफलता की राह में जो अनुभव, जो एक्सपीरियंस मुझे चाहिए था, जब मैंने उन लोगों से मांगा तो उन्होंने दिया नहीं। मैं हमेशा कहता रहा कि जब मैं कामयाब होऊंगा तो लोगों को बताऊंगा, तो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब बात करते हैं उन कमेंट्स के बारे में जो लोगों ने प्रश्न के रूप में हमसे पूछे। एक व्यक्ति का कमेंट आया, उन्होंने कहा कि सर मेरे फादर ने स्पष्ट कहा है कि डायरेक्ट बिजनेस शुरू नहीं करेगा, सबसे पहले एक्सपीरियंस करेगा, कम से कम चार पाँच साल एक इंडस्ट्री में जॉब करेगा, फिर उस बिजनेस को शुरू करेगा। उन्होंने कहा कि मैंने अपने जीवन के बीस साल लगाने के बाद उस बिजनेस को शुरू किया और मैं बिजनेस में फेल हो गया। तो ध्यान रखिए, इस सवाल का जवाब यह है कि आपके फादर ने या किसी भी ऐसे व्यक्ति ने, मैं माफ़ी चाहूँगा आपके फादर के बारे में बोल रहा हूँ, किसी भी व्यक्ति ने जहाँ पर अनुभव किया है, उसने अनुभव बिजनेस का नहीं, उसने जॉब का किया है। बिजनेस का अनुभव business owner के साथ होता है। अगर आप डायरेक्टली कनेक्टेड हैं तो कोशिश करें, अगर एक्सपीरियंस करना भी है तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में जाएं, जहां पर छोटा व्यापारी मालिक आपके हमेशा साथ रहता हो और हमेशा आपको चीज़ों को गाइड करता रहता हो, आपको ताने देता रहता हो, आपको समझाता रहता हो, आपको सिखाता रहता हो, वही आपको ट्रेंड कर सकता है as a business owner. Employee के साथ रह के अगर काम करेंगे तो एम्प्लॉई बनेंगे, फाइन। तो कोई फर्क नहीं पड़ता एक्सपीरियंस है या नहीं, काम का शुभारंभ करें, चीज़ों को सीखें, समझें। आज तो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का युग है, आप आसानी से आगे बढ़ सकते हैं। एक कमेंट हमारे पास आया, उन्होंने कहा है कि सर मैंने लाइफ में आगे बढ़ने के लिए ना जिस भी व्यक्ति से बात की है तो उन्होंने कहा था अरे भाई बिना सीखे अगर करेगा तो डूब जाएगा। हाँ, उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा था, बहुत रिस्क इन्वॉल्व है, लेकिन अगर आप बिना रिस्क के काम करना चाहते हैं ना तो इन एसोसिएशन विद करो। अब ये इन एसोसिएशन विद का फार्मूला क्या है? उस इंडस्ट्री में कौन सा व्यक्ति एस्टेब्लिश है, कौन सा व्यक्ति सफलता हासिल कर चुका है, उसके पास जाओ, उसे बताओ कि सर मैं मार्केटिंग करूंगा आपके लिए, मैं नए क्लाइंट लेकर आऊंगा, आप मुझे इस बिजनेस के बारे में बताएं और जो भी डील मैं करूंगा उसका मुझे इंसेंटिव चाहिए। और फ्रेंड्स ten percent incentive, five percent incentive, कई बिजनेस तो एक दो परसेंट ही होता है और कई बिजनेस फिफ्टी परसेंट तक भी होता है। तो इंसेंटिव की बात करें, चीज़ों को सीखें, समझें और आसानी से आगे बढ़े, जीरो रिस्क बेस्ड बिजनेस करें। एक व्यक्ति ने कहा था कि सर इतनी अच्छी सेल करने के लिए तो एक बहुत बड़ी टीम चाहिए।
तो उनके सवाल का जवाब ये है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि टीम कितनी बड़ी है, आप सोलो भी बिजनेस शुरू कर सकते हैं। मैंने खुद अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट को as a solo home tutor के रूप में शुरू किया था, फिर छोटा सा सेंटर बनाया, फिर मल्टीपल टीचर्स के साथ हम लोग आगे बढ़ते गए। तो सोलो आप शुरू कर सकते हैं। अगर आपके मन में भी कोई प्रश्न है zero to one C R per month business को लेकर, तो प्लीज़ मुझे कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, क्योंकि आने वाली वीडियो में आपके हर सवाल का मैं जवाब देने वाला हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।